नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अलपेश गर्ग और अपने इस वीडियो में आप सभी का में वेलकम करता हूँ दोस्तों मेरे पास है एक वायरलेस ब्लुटूथ माउस और आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि इस माउस को यह अलग-अलग कंपनी के हो सकते हैं लेकिन इसको कनेक करने का एक ही तरीका है तो अगर आप यह वीडियो देख लेते हैं तो किसी भी प्रकार का माउस आप अपने लैप टोप में या पीसी में आराम से कनेक कर पाएंगे तो वीडियो को अंतर तक देखते रहिए वीडियो शुरू करने से पहले एक खास न्यूदन कि आप इस चैनल पर पहली बार आये हैं अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब निक्या है तो इस लाल बटन को तो पगर चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और पास में जो गंटी का निक्सान है उसे प्रेस कर लिजे ताकि नेक्स टाइम जब भी मैं कोई वीडियो बनाओ तो उसका सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंच आए तो आईए वीडियो सबसे पहले आप इसको जो ऑपन करते हैं तो आपके पास एक ये डिवाइज आता है ये देखिए एक चोटा सा डिवाइज मिलेगा तो इसको एक बार में या रक लेता हूं और यहां पर में एक सैल डाल देता हूं तो सबसे पहले तो आपको ये सैल डाल देना है उसके बा अमने लैप्टॉप को अन कर लिया है और अब यह जो डिवाइस है छोटा वाला इसको हम यहाँ पर लगा देते हैं जैसा ही आप लगाएंगे यहाँ पर आप देखेंगे कि नीचे एक नोटिफिकेशन आयाएगा अब दूस्तो आपको कुछ नहीं करना है थोड़ी सी देर आप इसे रहने देंगे और उसके बाद आप देखेंगे कि आपका यह जो डिवाइस है वो काम करने लग गया है यहा दिखाई दिखाई दिया होगा यहाँ पर मैं यूट्यूब के ओपर क्लिक कर देता हूं और आप देखेंगे कि यहाँ पर यूट्यूब भी ओपन हो गया तो बहुत ही सिंपल है किसी भी वायरलेस ब्लुटूथ माउस को लेप्टोप या पीसी से कनेक करना है कुछ नहीं अगले वीडियो में फिर मिलेंगे तब तक के लिए जय हिन जय भारत जय भारत जय बारत इसे नहीं